सलमान ने ये तो माना था कि मैं, मैं मेरे से गलती हुई है और एक्सीडेंट हुआ है और घर के वो तो पास।
एज अ Celebrity या एज अ आम सिटीजन India के आप हैं, किस तरह से इस वर्डिक्ट को, न्यायपालिका को किस तरह देखते हैं आप?
देखिए, न्याय अपना काम करता है, न्याय का काम है, न्याय, न्यायपालिका का, न्यायालय का काम है न्याय देना। और कानून अंधा है, ये भी है, कानून अंधा है कि वो सब कानून सबके लिए बराबर है, कानून की आंखों में पट्टी जमी हुई। लेकिन कभी-कभी, माफी चाहूंगा ये कहने के लिए, कानून भी ये सजा उनको इसलिए दे रहा है कि तीन साल नहीं तुमको पांच साल तुमको इसलिए दी जा रही तो ताकि दूसरों को सबक मिले। सलमान क्यों, दूसरों को क्यों नहीं सजा ये दी इतनी? एलिस्टर को, पेरेरा को भी तीन ही साल की, तो फिर सलमान को पांच साल, उसने तो सात लोगों को मार दिया था। तो ये, ये, ये किस तरह का न्याय है?
ठीक है, वो आपकी बात सही है, लेकिन सलमान ने कहीं ना कहीं कोर्ट को गुमराह भी किया कि उनका ड्राइवर गाड़ी चला रहा था।
वो सलमान ने नहीं किया, वो उनके डिफेंस काउंसिल ने किया, वो उनकी गलती है।
लास्टली जी
ये, ये, ये बिल्कुल मैं मानता हूं, ये गुमराह किया। ये देखिए, आदमी जब, जब फंसता है ना तो कुछ गलत कदम उठ जाते हैं ऐसे। उनके डिफेंस काउंसिल को ऐसा लगा होगा कि ऐसा कहने से हम बच जाएंगे। तेरह साल के बाद ड्राइवर का कहना है मैं गाड़ी चलाना, मैं मानता हूं कि ये सब गलत है, लेकिन सलमान ने ये तो माना था कि मैं, मैं मेरे से गलती हुई है और एक्सीडेंट हुआ है और घर के वो तो पास ही हुआ था बिल्कुल। तो चूंकि आप Celebrity हैं, आपको एक निशाना बनाया जाता है और आपको एक मिसाल बनाया जाता है, आपको एक उदाहरण बनाया जाता है, तो ये तो गलत है। ये चूंकि इतना ज्यादा फोकस जो इसको मिला, आप बताइए मुझे, सैकड़ों केसेस ऐसे दिन में होते हैं, सैकड़ों, एक नहीं, जहां आदमी शराब पी के या न पी के भी गाड़ी लोगों पे चढ़ा देता है, ठोक देता है, मार देता है, कुछ नहीं होता उनका, कभी कुछ मैंने सुना नहीं। अच्छा, हाईवे पे दो गाड़ियां टकरा जाती हैं, अब किस, किसी कभी गलती इसकी होती, कभी उसकी, कभी दोनों की होती, तो क्या जि, जितने लोग हैं उनको अरेस्ट कर लिया जाता है, जितने ड्राइवर खड़ा है सबको अरेस्ट? नहीं, सब छूट जाते हैं। अभी कोई बच्चा आ गया ड्राइविंग करते समय, आपका ध्यान भटक गया, तो क्या बच्चे को अरेस्ट कर लेंगे कि उसकी वजह से? ये सब तो रोड पे तो ये सब, ये सब एक्सीडेंट्स होते रहते हैं। कोई खाई में ही गिर गया, कोई कहीं कुछ हो गया, तो जाने जाती रहती हैं। हम, हमें, हम किसी की सफाई में कुछ नहीं कह रहे हैं या किसी को बचाने की कोशिश नहीं कर रहे हैं, पर हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि Celebrity बनने का खामियाजा नहीं भुगतना चाहिए हम लोगों को, सबको। चूंकि आप Celebrity हैं, इसलिए आपको ज्यादा सजा दी जाएगी, इसलिए आप मिसाल बनिए, आप उदाहरण बनिए लोगों को, आप बलि का बकरा बनिए, क्यों भाई नहीं। और आज के दिन मैं आपको बता रहा हूं, बगैर नाम लिए भी, इतने टेररिस्ट जो है खुलेआम घूम रहे हैं, और जो टेररिस्ट हैं जिन्होंने सैकड़ों लोगों की जान ली है, उसके बारे में सरकार को पता है, उसे तो अरेस्ट नहीं कर रही, वो तो आराम से घूम रहा है। अभी कश्मीर में भी आतंकवादियों को छोड़ दिया गया, वो कह रहे हैं हम पूरे हिंदुस्तान को उड़ा देंगे, वो सब घूम रहे हैं, वो सब घूम सकते हैं। लेकिन एक एक्सीडेंट हो गया, उसको आप पकड़ के पांच साल रिगरस इंप्रिजनमेंट के लिए डालना, ये, ये कहां का इंसाफ है? तो ये अपील है, अपील है। अब चूंकि हाई कोर्ट पे भी जा सकते हैं और इंटरिम बेल भी उनको मिल गया है, ये एक अपील है कि सबको ध्यान में रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए, उनकी सजा अगर पूरी तरह से माफ नहीं कर सकते तो उसको कम से कम सजा दी जाए।
फिल्म इंडस्ट्री को कितना घाटा या नुकसान या डैमेज हो सकता है?
देखिए, फिल्म इंडस्ट्री का नुकसान और, और घाटा और नफ़ा तो एक तरफ है, जो नुकसान उनके परिवार को हो रहा है, जो आहत उनके माँ को पहुंची है, जो उनके पिता को, जो उनके भाइयों को, जो उनकी बहन को पहुंची है, वो नुकसान, अ, के सामने ये नुकसान क्या है? फिल्में तो कब छः महीने के बाद भी बन जाएंगी, साल के बाद भी बन जाएंगी, उसका कुछ नहीं। ये तो पैसा है, वो बॉक्स ऑफिस में फिल्म चल जाएगी, डेढ़ सौ, दो सौ करोड़ कमा लीजिए, पैसा सबका वापस आ जाएगा। ये जो वक्त जाएगा किसी का, ये, ये जो सुख चैन सुकून जाएगा लोगों को, वो कहाँ से वापस आएगा, वो कैसे वापस आएगा? तो, अम, एक ये तो है कि सबक तो ये लेना चाहिए कि जब आप Celebrity हैं तो एहतियातन बहुत सारे ऐसे काम आपको नहीं करने चाहिए जो आम जनता करती है, क्योंकि उनका तो कुछ होता नहीं है, वो तो वैसे ही करते हैं और उनको छोड़ दिया जाता है क्योंकि किसी का ध्यान उनकी तरफ नहीं रहता। आप चूंकि एक रोल मॉडल हैं, एक आइकॉन हैं, आपकी जिम्मेदारियां बहुत हैं, इसलिए सोच समझ के हमें कोई भी कदम उठाना है, चाहे वो बोलना है, कहना है, घूमना है, गाड़ी चलानी है, कुछ भी, वो सोच समझ के करना है। हम, हम सलाम करते हैं सबको, पुलिस को भी करते हैं, हम अपने कोर्ट को भी करते हैं, जजेस को भी करते हैं, लेकिन बस इतना है हाथ जोड़ के कि जब भी कोई आपदा, जब भी कोई विपदा, जब भी कोई इमरजेंसी हुई, सबसे पहले हमारी फिल्म इंडस्ट्री आगे आती है। सबसे पहले पुलिस का कोई फंक्शन हो उसमें सबसे ज़्यादा सलमान या शाहरुख या जो हम सब जाते हैं, हाथ बटाते हैं, ट्रैफिक वालों का हम सब जाते हैं, पॉलिटिकल कोई फंक्शन हो उसमें जाते हैं, कोई कोर्ट का, कोई इनकम टैक्स का, सब जा-, जगह जाते हैं। इसका मतलब ये नहीं मैं कहना चाह रहा हूं कि हम खून कर दें और हमें छोड़ दिया जाए, पर यह है कि उसको उसी तरीके से समान नज़र से देखा जाए। गलती हुई है, एक्सीडेंट हुआ है, मानते हैं, सज़ा बहुत कम होनी चाहिए थी इसकी।
लास्टली।